नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूं Honda X-blade को Honda Hornet 2.0 Repsol edition के साथ। दोनों ही गाड़ियों का जो प्राइस है वो आपको काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे देखने को मिल जाता है। x blade की प्राइस आपको 1,12,000 रुपये एक शोरूम और हॉर्नेट की प्राइस आपको 1,30,000 रुपये एक शोरूम देखने को मिल जाती है। हॉर्नेट का ये Repsol Edition है और अगर आप Repsol Edition ना भी लेना चाहें तो 2.0 आपको 2-3 हज़ार रुपये नीचे से देखने को मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों में जो सबसे बड़ा डिफरेंस आप देख पा रहे हैं वो है अलॉयज़ का। आपको हॉर्नेट में ऑरेंज फिनिश में अलॉयज़ देखने को मिल जाते हैं, वहीं आपको ब्लैक फिनिश में x blade में अलॉयज़ देखने को मिल जाते हैं। अलॉयज़ के बाद आप देख सकते हैं सामने की तरफ से दोनों ही गाड़ियों में LED headlamps देखने को मिल जाते हैं, लेकिन आपको x blade में जो हेडलैम्प के ऊपर थोड़ी सी विंडशील्ड एक्स्ट्रा देखने को मिल जाते हैं, वहीं हॉर्नेट में आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। एक चीज़ और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको x blade में नॉर्मल बल्ब टाइप इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं, वहीं पर आपको हॉर्नेट में LED indicators देखने को मिल जाते हैं जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। सो ओवरऑल सामने की तरफ से कुछ इस तरीके की लुक है। यहाँ पर जो हॉर्नेट है वो मुझे थोड़ी ज़्यादा स्पोर्टी लग रही है इन दोनों बाइक में से, लेकिन x blade भी जिस प्राइस पॉइंट में आ रही है कोई कम नहीं है। बाकी दोनों ही बाइक्स में जो मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिलता है वो है इंजन का। x blade में आपको 160 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, वहीं पर आपको हॉर्नेट में 183 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। x blade आपको 13 PS के अराउंड पावर जनरेट करती है और हॉर्नेट आपको 17 PS के अराउंड पावर जनरेट करती है। तो पावर में दोनों ही गाड़ियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और यहाँ पर होंडा ने हॉर्नेट रेप्सोल को थोड़ा थोड़ा रेसिंग के लिए बनाया हुआ है, वहीं x blade को आप नॉर्मल डेली लाइफ में परफॉर्मेंस बाइक की तरह यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ और यहाँ पर कि दोनों ही गाड़ियों में आपको एयर कूल्ड टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। यहाँ पर लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी होंडा को देना चाहिए था हॉर्नेट में, लेकिन नहीं दी गई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों ही गाड़ियों के जो काउल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो होंडा का लोगो है ये नॉर्मल प्रिंट में है और x blade में आपको क्रोम में देखने को मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियों के इंजन के नीचे भी यहाँ पर प्लास्टिक मटेरियल दिया गया है एलिमेंट, जो कि यहाँ पर हॉर्नेट में वाइट फिनिश में है और x blade में ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिलता है। दोनों ही गाड़ियों में सिंगल चैनल ABS आपको देखने को मिलता है और डिस्क ब्रेक भी आपको दोनों ही गाड़ियों में डायमंड कट में देखने को मिल जाते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है और दोनों ही गाड़ियों को जो रिजिडिटी है वो प्रोवाइड कराती है। बाकी टायर साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो 17 इंच के दोनों ही गाड़ियों में आपको टायर्स देखने को मिल जाते हैं और ओवरऑल सामने की तरफ से जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। हालांकि दोस्तों होंडा ने BS6 के आते ही एक चीज़ जो सबसे अच्छी करी है कि अपनी अधिकतर गाड़ियों में ECU को इंट्रोड्यूस कर दिया है, जो कि स्टार्ट वगैरह करने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ रहता है, काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी है और जो लगभग जो गाड़ियां हैं उन्हें थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी लाइफ भी प्रोवाइड करता है। तो इंडिकेटर्स बंद करने के बाद कुछ इस तरीके का लुक आता है। ये हैजार्ड लैम्प जो है दोनों ही गाड़ियों में अभी जल रहे थे और ये मैंने अभी बंद कर दिए हैं। तो भाई काफ़ी बात कर ली हमने गाड़ी के सामने के लुक के बारे में। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं गाड़ी का साइड लुक की। दोनों ही गाड़ियों में आपको साइड लुक कैसा देखने को मिल जाता है। जो x-blade की साइड लुक है आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ब्लैक और ब्लू कलर में काफ़ी अच्छी दिख रही है गाड़ी। अगर आप इंजन देखें x-blade का तो साइड की तरफ से कुछ ऐसा देखने में लगता है। ये हैं गाड़ी के ब्रेक्स और जो एग्जॉस्ट है गाड़ी का ये काफ़ी लंबा सा है। वहीं आपको हॉर्नेट में छोटा सा थोड़ा स्पोर्टी सा एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो आप टैंक देख सकते हैं दोनों ही गाड़ियों में आपको 12 लीटर फ्यूल कैपेसिटी के साथ देखने को मिल जाता है। तो ये था एक Quick Comparision गाड़ी की साइड लुक्स को लेकर के। अब पीछे की तरफ से हम देख लें थोड़ा सा, तो पीछे की तरफ वही आपको इंडिकेटर्स अलग टाइप के देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर ग्रैब हैंडल भी आपको थोड़ा सा अलग देखने को मिल जाता है। ये रही गाड़ी की कुछ टेल लाइट्स जो कि वो भी आपको थोड़ी अलग ही देखने को दोनों ही गाड़ियों में मिल जाती है। रिफ्लेक्टर्स आपको पीछे की तरफ दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जो ओवरऑल लंबाई है वो आपको x-blade की ज़्यादा देखने को मिलेगी और जो हॉर्नेट है वो आपको थोड़ी सी x-blade से छोटी देखने को मिल जाती है। ये हैं गाड़ी के पिछले टायर्स और यहाँ पर आपको जो चेन है दोनों ही गाड़ियों में थोड़ी सी नीचे की तरफ से जो एक्सपोज्ड है वो दिखेगी। और यहाँ पर जो हॉर्नेट के टायर्स हैं वो थोड़े भरे भरे से लग रहे हैं, लेकिन जो x-blade के टायर हैं वो आपको थोड़े खाली खाली से, मतलब कि 5 स्पोक अलॉय व्हील्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल कुछ इस तरीके की दिखती हैं गाड़ियां। और अगर सीट की मैं बात करूं तो आपको हॉर्नेट में स्प्लिट सीट देखने को मिल जाती है, वहीं पर आपको एक सिंगल सीट x-blade में देखने को मिलती है। जो ट्रिपलिंग वाला सीन है वो आप x-blade के साथ कर सकते हैं, लेकिन हॉर्नेट में आप चाहकर भी 2 से अधिक बंदे नहीं बिठा सकते और मेरे हिसाब से जो दो बंदे हैं उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। दोनों ही गाड़ियों में आपको ड्यूअल टोन में यहाँ पर टैंक देखने को मिल जाता है और इनकी टैंक कैपेसिटी की जैसे हम बात कर ही चुके हैं 12 लीटर की दोनों ही गाड़ियों में फ्यूल कैपेसिटी है। अब जो माइलेज है होंडा लगभग 40 से 50 के बीच में दोनों ही गाड़ियों की क्लेम करता है, लेकिन जैसा कि गाड़ी का इंजन छोटा है x-blade का तो वो माइलेज ज़्यादा देगी, वहीं पर आपको जो हॉर्नेट है वो थोड़ा सा कम माइलेज यहाँ पर दे देगी। तो ये रही बात होंडा हॉर्नेट और x-blade के बारे में। जो मेजर चीज़ें थी, जो डिफरेंस था वो मैंने आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करी। एक बार मैं Quick Comparision आपको दोनों ही गाड़ियों के मीटर का दे देता हूं कि मीटर में आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं x-blade के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को देखूं तो यहाँ पर थोड़ा सा स्प्लिट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ RPM, नीचे की तरफ स्पीडोमीटर और यहाँ पर ABS की वार्निंग लाइट वगैरह सब कुछ शो हो रही है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं जो गाड़ी का वोल्टेज है वो आपको x blade show नहीं करती, लेकिन यहाँ पर रियल टाइम माइलेज और ट्रिप टू एम्प्टी जैसे सारे Feature आपको x blade में देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर मैं हॉर्नेट का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखूँ तो ये थोड़ा सा ज़्यादा मुझे कलरफुल लग रहा है, लेकिन x blade की तुलना में काफ़ी ज़्यादा छोटा सा भी है यहाँ पर। और यहाँ पर एक हॉर्नेट में आपको जो बैटरी वोल्टेज है वो एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं, जो कि x blade में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। तो ओवरऑल जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है काफ़ी हद तक सेम है, और जो बैटरी वोल्टेज वाला Feature है डेली लाइफ में उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है जितना कि यहाँ पर मैं शो कर रहा हूँ, तो इस चीज़ को आप इग्नोर भी कर सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ जो आप नोटिस कर पा रहे हैं, जो गाड़ी के ORVM से वो आपको होंडा हर गाड़ी में सेम देता है। ऐसा नहीं कि अगर हायर सेगमेंट की गाड़ियाँ हैं थोड़ी और अच्छी क्वालिटी के थोड़े जो Looks में चेंज ORVM दे दें हम, लेकिन यहाँ पर आपको दोनों ही गाड़ियों में सेम ORVM देखने को मिलते हैं हॉर्नेट और x blade में। तो ये थे कुछ मेजर चेंजेस जो कि होंडा हॉर्नेट और x blade में आपको देखने को मिल जाते हैं। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको गाड़ियाँ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास 1,30,000 रुपये हैं तो आप दोनों में से कौन सी गाड़ी को पिक करना ज़्यादा पसंद करेंगे। बाकी इतना ही था इस वाली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को LIKE कर सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं डेली आप लोगों के लिए ऑटोमोबाइल, कार, बाइक से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। आप चाहें तो मुझे instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, thanks for watching.